हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आइए आज बात किया जाए कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट के बारे में। तो सबसे पहले डेफिनेशन कंसीडर करें। डेफिनेशन में देखिए ये बोला जा रहा है, let U be the universal set and A a subset of U. U हम जानते हैं सेट, यूनिवर्सल सेट को हम you symbol से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसमें ये बोला जा रहा है कि एक you universal set है और ए कोई भी सबसेट है इस यूनिवर्सल सेट का। Then the complement of A is the set of all elements of U which are not the element of A. ठीक है, we write, ये जो सिंबल है इसको हम इस तरीके से पढ़ते हैं, कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए, या इसको आप जनरली ए डैश भी बोला जाता है। तो ये क्या है, कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट ए। तो we write complement of set A को हम इस तरीके से राइट करेंगे with respect to universal set. Thus we have, अब देखिए जो सेट ए का कॉम्प्लीमेंट होता है वो इस तरीके के उसमें एलिमेंट्स होते हैं, ऐसे एलिमेंट यूनिवर्सल सेट के जो सेट ए में ना हो। इसका मतलब ये है कि हम सेट ए के कॉम्प्लीमेंट को इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं कि complement of set A is equal to U minus A. अब आइए कुछ एग्जांपल्स कंसिडर किया जाए ताकि अब ये आपको डेफिनेशन अच्छे से क्लियर होगी। अब देखिए कुछ एग्जांपल्स कंसिडर करते हैं। जैसे देखिए कि हमने, अ, you set ये लिया जिसके कि एलिमेंट्स क्या हैं 1 2 3 4 5 6, और कोई सेट ए ये कंसिडर किया गया है, इसके एलिमेंट्स क्या हैं 1 3 5। अब आप देखिए कि सेट ए जो है, सेट ए जो है वो सेट you का क्या है, सबसेट है। सेट ए जो है वो सेट you का क्या है, सबसेट है। इसका मतलब इस क्वेश्चन में सेट ए के लिए यूनिवर्सल सेट इस सेट को सपोज किया गया है। ठीक है, इस सेट ए के लिए यूनिवर्सल सेट इस सेट को सपोज किया गया है। तो देखिए कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए क्या होगा, कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए हमें जब डिफिनीशन पढ़े कि you minus ए के इक्वल होता है, तो you minus ए ये कैसे सॉल्व किया जाता है, ये आप पीछे सीख चुके हैं कि A minus B, B minus C, ये हम पीछे सॉल्व किए हैं क्वेश्चंस में। तो you minus ए का मतलब क्या होता है, यू के ऐसे एलिमेंट्स जो सेट ए में न हो। तो देखिए यू के ऐसे एलिमेंट्स कौन कौन से हैं जो सेट ए में नहीं है, वो एलिमेंट्स हैं 2 4 6। देखिए सेट ए के ये सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जो सेट ए में नहीं है, तो कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए क्या हो जाएगा, ये एक सेट मिल जाएगा। दूसरा एग्जांपल देखिए, हमने यूनिवर्सल सेट ये लिया, इसके एलिमेंट्स क्या हैं A B C D E F G H, और कोई, अ, सेट बी लिया, इसके एलिमेंट्स क्या हैं ए बी सी डी। अब आप देख पा रहे हैं कि सेट बी जो है सेट you का क्या है, सबसेट है, मतलब इस सेट के लिए यूनिवर्सल सेट इस सेट को सपोज किया गया है। ठीक है, तो इस सेट का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट बी, जिसको कि हम बी डैश से रिप्रेजेंट करते हैं, complement of set B is equal to क्या होगा, you minus B. अब you minus B हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, हम ये देखेंगे कि यू में कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं जो सेट बी में नहीं है। You minus B में कैसे एलिमेंट्स होंगे, यू के ऐसे एलिमेंट्स होंगे जो सेट बी में नहीं है। तो देखिए E F G H set U के ऐसे एलिमेंट्स हैं जो सेट बी में नहीं है। ठीक है, अब एक रिमार्क है, इसको हम प्रूफ करेंगे। तो रिमार्क ये है कि let U be the universal set and A be the subset of U, then complement of A is also subset of universal set. और सेट ए के कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट जो होता है वो सेट ए होता है। ठीक है, इसको हम कुछ एग्जांपल से कंसीडर करेंगे बाद में। तो नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, सेट यू इस तरीके से डिफाइंड है, गिवन है, सेट ए इस तरीके से गिवन है और सेट बी इस तरीके से गिवन है। Then find ए के कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करना है और ए माइनस बी का कॉम्प्लीमेंट हमको फाइंड आउट करना है, मतलब काम सेट ए के कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करना है और ए माइनस बी का कॉम्प्लीमेंट हमको फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो आइए देखते हैं इसमें। देखिए ए डैश किस तरीके से डिफाइंड किया गया था पीछे, you minus ए। तो you minus ए आपने इस तरीके से फाइंड आउट किया। You minus ए हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, हम देखते हैं कि यू के कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं जो सेट ए में नहीं है। तो इस तरीके से ये सेट मिलेगा आपको। अब देखिए इस सेट का फिर से कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, you minus A complement. देखिए कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए किस तरीके से डिफाइंड होता है, you minus ए। ठीक है, तो अब ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट किस तरीके से डिफाइंड होगा, you minus A complement. अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हम ये देखेंगे कि यू के ऐसे एलिमेंट्स कौन से हैं जो ए कॉम्प्लीमेंट में नहीं है, मतलब यू के कौन से ऐसे एलिमेंट हैं जो ए कॉम्प्लीमेंट में नहीं है। तो ये सारे एलिमेंट ऐसे हैं सेट you के जो ए कॉम्प्लीमेंट में नहीं है। तो आप देखिए ये, ये सेट कौन सा मिलेगा, ये फिर से सेट ए ही मिल जाएगा। इसलिए ये रिजल्ट ट्रू होता है कि ए के कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट फिर से क्या मिल जाता है, सेट ए मिल जाता है। ठीक है, अब आइए देखिए सेकेंड पार्ट इसका कंसिडर करते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट में देखिए, नेक्स्ट पार्ट में सबसे पहले हम ए माइनस बी कंसिडर करेंगे। तो ए माइनस बी ये सेट मिलेगा आपको। अब हमको ये फाइंड आउट करना है complement of A minus B. तो complement of A minus B कैसे डिफाइंड होगा, U minus A minus B इस तरीके से डिफाइंड होगा। तो अब आप ये देखेंगे इसको, इसको कैसे फाइंड आउट करेंगे, हम ये देखेंगे कि यू में ऐसे कौन से एलिमेंट्स हैं जो ए माइनस बी के सेट में नहीं है। तो ये सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं सेट you के जो इस सेट में नहीं है। तो इस तरीके से आपने ए माइनस बी का कॉम्प्लीमेंट डिफाइन किया। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन कंसिडर किया जाए।
तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, you set इस तरीके से गिवन है और सेट ए सेट ये गिवन है, सेट बी सेट इस तरीके से गिवन है। क्वेश्चन में ये बोला जा रहा है verify that complement of A union B is equal to A complement intersection B complement. और सेकेंड पार्ट में ये बोला जा रहा है कि complement of A intersection B is equal to A complement union B complement. Actually ये इनफैक्ट ये रिजल्ट है, ये एक रिजल्ट है, इसको हम बाद में फिर से डिस्कस करेंगे। तो आइए पहले इसका वेरीफाई देखा जाए। तो देखिए हमको पहले पार्ट में ये करना है कि complement of A union B is equal to A complement intersection B complement. तो हम क्या करते हैं, हम एल एच एस सॉल्व करते हैं और फिर आर एच एस सॉल्व करते हैं, फिर ये दिखा देते हैं कि एल एच एस सॉल्व करने पे जो सेट मिल रहा है वही सेट आर एच एस को भी सॉल्व करने पे मिल रहा है। ठीक है, तो आइए सॉल्व करते हैं। तो देखिए you set इस तरीके से गिवन था और सेट ए इस तरीके से गिवन है, सेट बी इस तरीके से गिवन है। तो देखिए ए यूनियन बी क्या होगा, ए यूनियन बी आप निकालना जानते हैं, तो ए यूनियन बी इस तरीके से होगा। अब देखिए ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, U minus A union B, क्योंकि हम जानते हैं कि किसी सेट का कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, यूनिवर्सल सेट माइनस वो सेट। तो अब हमको ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालना है, तो U minus A union B हो जाएगा। अब देखिए हम इस, इसको इसमें क्या कंसिडर करेंगे, हम ये देखेंगे कि यूनिवर्सल सेट में ऐसे कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं जो ए यूनियन बी के सेट में नहीं है। तो देखिए वन नाइन यूनिवर्सल सेट में ऐसे दो एलिमेंट हैं जो ए यूनियन बी के सेट में नहीं है। तो complement of A union B क्या मिला आपको, इस तरीके से मिला। अब देखिए हम इसका R H S, R H S ये कंसिडर करेंगे, एल एच एस तो हम, एल एच एस तो हमको ये मिल गया। अब आर एच एस देखिए A complement intersection B complement हमको फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले ए कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करेंगे। तो देखिए A complement U minus A और फिर बी कॉम्प्लीमेंट हमने फाइंड आउट किया तो you minus B. अब देखिए A complement intersection B complement, अब इसमें क्या करते हैं, हम ये देखते हैं कि ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट के सेट में, इन दोनों सेट में कौन से ऐसे एलिमेंट हैं जो कॉमन है। तो देखिए वन और नाइन दो ऐसे एलिमेंट्स हैं जो इस सेट में भी हैं और इस सेट में भी हैं। तो A complement intersection B complement कितना मिल गया, वन नाइन मिल गया। तो आपने ये प्रूव कर दिया कि एल एच एस जो सेट था, एल एच एस जो एल एच एस में जो सेट हमको मिला था वही सेट आर एच एस को भी सॉल्व करने पे मिला। तो आपने ये वेरीफाई कर दिया कि complement of A union B is equal to A complement intersection B complement. ठीक है, अब आइए इसका सेकेंड पार्ट कंसिडर किया जाए।
तो आइए इसका सेकेंड पार्ट कंसिडर किया जाए। तो सेकेंड पार्ट में सबसे पहले हम ए इंटरसेक्शन बी ये कंसिडर करेंगे। तो ए इंटरसेक्शन बी में हमको ये सेट मिला। अब देखिए complement of A intersection B इस तरीके से डिफाइंड होगा, U minus A intersection B, तो हमको ये सेट मिल जाएगा। इसमें हम क्या करेंगे, फिर से वही हम ये देखेंगे कि सेट यू में ऐसे कौन से एलिमेंट्स हैं जो ए इंटरसेक्शन बी के सेट में नहीं है। तो ये सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं सेट यू के जो ए इंटरसेक्शन बी में नहीं है। तो आपको complement of A intersection B ये सेट मिल गया। अब देखिए फर्स्ट वाले पार्ट में हम कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए और कॉम्प्लीमेंट ऑफ बी पहले ही फाइंड आउट कर चुके हैं। तो complement of A union complement of B ये सेट हमको मिल जाएगा। तो देखिए कि इस, इस सेट की वैल्यू ये सेट और इसकी वैल्यू ये सेट, इसका मतलब क्या है कि ये दोनों सेट क्या हैं, सेम सेट हैं, इसलिए ये हमने वेरीफाई कर दिया कि complement of A intersection B is equal to complement of A union complement of B. तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। Thank you very much.